नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल सक्सेस गुरु मंत्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम रास्थान के बारे में बात करेंगे उसके पहले संतोज जी दिपाली जी स्रीम जी आरपना यादर जी प्रांजल जी आनंदिता जी रीनु जी हरी जी संतोज जी फन फॉर फ्राई जी सुनीता जी पूजा तिवारी जी इला सुकला जी सुनीता जी अ उपदीब जी टूर्सी जी लक्षमी जी आप सभी का बहुत-बहुत धनेवाद आपके अच्छे-च्छे कमेंट्स के लिए चल्दी से हम रस्खान को पढ़ लेते हैं ठीक है कल हमने मीडा बाइक के बारे में जाना था और वीडियो में मैंने इसके एक दो पंक्तियां पढ़ लेती हैं आज वहीं फिर से सुरू करी हूं मैं रस्खान ये दिल्ली की एक पठान सड़वार थी इन्हों ने प्रेम पाटिका में अपने को साही खांदान का कहा है कैसे कहा है देखी गदर हित साही भी दिल्ली नगर मसान छिलही बादसा बंस की ठसक छानी रस्खान तो इनकी इन पंक्तियों से पता चलता है कि इन्होंने स्वैम को बात किसका कहा था साही परिवार का संभव है पठान बादसाहों की कुल परंपरा से इनका संबंद रहा ह ये बड़े भारी क्रश्ण भक्त और कोस्वामी बिठ्थल जी के बड़े क्रपा पात्र सिस्य थी 252 वैश्वन की वारता में इनका प्रत्तांत आया है ठीक है उक्तवारता की अनुसार ये पहले एक बनिया के लड़के पर आ सकत थी ठीक है एक दिन उन्होंने किसी को कहते सुना कि भगवान से ऐसा प्रेम करना चाहिए जैसा रस्खान का उस बनिये के लड़के पर है इस बात से मरमाहत होकर ये स्रीनाच जी को ढूंते ढूंते गोकुल आए और वहां गुसाई मिठ्थलना से जी से सिच्छल यही अख्याई का एक दूसरे रूप में भी प्रस्थ है जहां यह कहा जाता है कहते हैं कि जिस स्त्री पर आ सक्त थे वह बहुत मानवती थी और इनका अनादर किया करती थी एक दिनी स्रीमद भागवत का फार्सी तरजुमा पढ़ रहे थे तब ही पढ़ रहे थे उसमें गोपियों के अनन्य और अलोग के प्रेम को पढ़ कर इन्हें ध्यान हुआ कि उसी में क्यों अमन लगाया जाए जिस पर इतनी गोपियां मरती थी इस बात से ये व्रंदा बन चले आए और प्रेम वाटिका में इस दोहे का संकेत लोग इस घटना की ओर बताते हैं ऑपियां प्रेम वाटिका में जो रजखान जी ने दोहा लिखा है इस दोहे से यह का संकेत है वह इसी घटना की तरफ माना जाता है कौन सा तोरिमाननी तेहियो फोरि मोहिनी मान प्रेम देव की च्छाबही लग भयमियां रजखान इन प्रवादों से कम से कम इतना तो अवेश्य सूचित होता है कि आरंभ में ये बड़े ही प्रेमी जीव थे चाहे वो बनिया के लड़के से प्रेम करते हूं अत्वा किसी रेस्त्री पर आ सकत हूं लेकिन अगर इन प्रवादों से कम से कम इतनी सूचना हमें मिल जाती कि ये बड़े ही प्रेमी जीव थे वही प्रेम अत्यंत गूरज भगवत सकती में परनित हूँ जो इनके अंदर प्रारम से ही प्रेम का बीज था सौरी वो बाध में गूर भगवत भकति के रूप में पर स्रंगार संबंधी कवित सवयों को ही रस्खान कहने लगे मतलब इतने अच्छे उद्गार इन्होंने अपने सवयों में डाले हैं कि जो जनता थी उसने जितने भी स्रंगार संबंधी जो कवित सवयों होते उन सवयों को ही रस्खान कहा जाने लगा था है ना जैसे लोग क्य कहते थे कोई जरा रस खान सुनाओ गवित सवय ना सुनाओ रस खान सुनाओ ठीक है इनकी भासा बहुत ही चलती और सब्दा डंबर से मुक्त होती थी उसमें सब्दों का बेफजूल आडंबर नहीं होता था कि सब्दों के उसमें पड़े हो यह सुद्ध ब्रज भासा का जो चलतापन और सफाई नकी और घनानंद की रचनाव में है वे अन्यत्र दुरलब है अब देखिए रसखान जी को यहाँ पर घनानंद जी के तुलना कर रहे हैं किस चीज के लिए सुद्ध ब्रजबhasa का जो चलतापन और सफाई सुखल जी को किसमे किसमे दिखाई धी रस्खान में और घनानंद में ठीक है वो अन्यत्र दुरलव है मतलब प्राप तो नहीं होती इनका रचनाकाल समथ 1640 के उपरांथ ही माना जा सकता है क्यूंकि गोसाइं विठ्थल नाथ जी का गोलोक पास 1513 सॉरी 1643 में हुआ था प्रेम वाटिका का रचनाकाल समथ 1671 में है अताहा उनके सिस्ष्य होने के उपरांथ ही इनकी मधूर भाड़ी इस फुटित हुई होगी इनकी क्रति परिमार में तो बहुत अधिक नहीं है मतलब बहुत अधिक बड़ी नहीं है बहुत जादा नहीं लिखा है पर जो भी वे मात परिमीयों का जो मर्म होता है ना उसको दिल डिल को चू लेने वादी हो भी मेलिई इनकी दो छोटी-छोटी पुस्तके अब तक प्रकासित हुई हैं दो पुस्त के प्रकाश्वित हुई है वो है सच्चे प्रेम की व्यंजना की है जादा तर जो क्रश्न भक्त थे उन्होंने गीत काव्य ही लिखे पर इन्होंने क्या लिखा इन्होंने कवित और सिवाईयों में अपने प्रेम की व्यंजना की प्रजभूमी के सच्चे प्रेम से परिपूर्ण ये दो सवाईय अत्यंत प् जो पस हो तो कहा बस मेरे चरो नित नंद की धेन मंझारन पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरी छत्र पुरंदर धारन जो खग हो तो बसेरो करो मिल कालंदी कून कदंब की डारन कितना सुन्दर उन्होंने कहा है चलिए यह अगला देखते हैं या लकुटी और अरुकमरिया पर राज तिवुपुर के तजिडारों आठाउ सिद्धि नवहुनिदि के सुकनन्द की गाय चराय बिसारों नैनन सोरस खान सबे ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारों के तक ही कलधोत के धाम करील की कुंजन उपर वारों और ये दोनों ही आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए ये पंक्तियां बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं ठीक है अनुप्रास की सुन्दर छटा होते हुए भी भासा की चुस्ती और सफाई कहीं नहीं जाने पाई हैं बीच बीच में भावों की बड़ी सुन्दर व्यंजना हुई है लेला पक्ष को लेकर इन्होंने बड़ी रंजन कारी कारिनी रचनाएं की हैं भगवान प्रेम के वसीवूत है जहाँ प्रेम है वहाँ प्रिय है इस बात को रस्खान यूं कहते हैं ठीक है रस्खान जी इस बात को कैसे कहते हैं चलिए देखते हैं ब्रह्म में धुंडियों पुरानन गानन वेद रिचा सुनी चौगुने चायन देख्यों सुनों कभ हूँ न कहो वह कैसे सरूप और कैसे सुभायन इस तरह की भावों की एक आत पद इसके पहले वाले वीडियो में भी हम लोग पढ़ आएं है तेरत हेरत हर पर्यो रस्खान बतायो न लोग लुगायन देख्यों दूर वकुन्ज कुटीर में बैठो पलोटत राधी का पायन और कुछ नमूने देख लीजे वाकई में रस्खान जी ने बहुत अध्वोद लिखा है मोर पखा सिर उपर राखे हो गुंज की माल गले पहिरोंगी ओड पितामबर लेलकुटी बन गोधन ग्वालन संग फिरोंगी भावतो सोई मेरो रस्खान सो तेरे कहे सब स्वांग करोंगी या मुरली मुरली धर की अधरान धरन अधराधारी अधरान धरोंगी ये भी बहुत ज़्यादा पूछी जाती है आप रस्खान जी की पंक्तियों को विसेश रूप से अपने मन में रखिएगा इसको याद रखिएगा ठीक है ये भी बहुत ज्यादा पूछी जाने वाली पंती है सेस महेस गनेस देनेस सुरेसाहु जाही निरंतर गावे जाही अनादि अनंत अखंड अच्छेद अभेद सुभेद बतावे प्रेम वाटिका से लिया गया बड़ा सुन्दर पद है ये इसलिए रस्खान जी को मैंने उस पद में पिछले वीडियो में नहीं रखा था जेही बिनु जाने कच्छू नहीं जान्यों जात विसेश सोई प्रेम जेही जानी के रहिन जात कच्छु सेश प्रेम फास सो फास ही मरे सोई जीए सदा ही प्रेम मरम जाने बिना मरिकोव जीवित ना ही ठीक है रस्खान जी की पंक्तियां विसे इस रूप से याद रखेगा बाकी इनका जन्म मरान और इनकी प्रमुक रचना है और चलिए बात करते हैं दुरूपγάज्जी की हें तुरूपदा जी यह स्री हित हरी बनस जी के सिर्ट शौफन में हुए थे इनंहोंने जो सिस्ज़त्व था हित हरी बंस जी का वो शौफन में गरेंट किया था इसके अत्रेट इनका कुछ भी जीवन ब्रत प्राप्त नहीं हुआ है यह दिखता ब्रंदावन में ही राहा करते थे इनकी रचनाएं बहुत ही विस्तृत है और इनोंने पदों के अत्रेट दोहे, चौपाई, कवित, सबये, आदि अनेक छंदों में भक्ति और प्रेम तट्व का बरणन किया है रामचंद्र सुकली जी हमें लगातार ये बताते जा रहे हैं कि किस रचनाकार ने, किस कभी ने, किन पदों में, किस तरह की मतलब पदों में रचनाएं अपनी की है चोटे मोटे सब मिलाकर लगबग इनके 40 गरंथ मिले है जिनके नाम ये है, मतलब दुरुपदाजी के लगबग 40 गरंथ मिल चुके है नाम देख लीजेगा जितने हो सके हैं याद रखिएगा कुछ तो बहुत इंपॉर्टेंट है वरंदावनसत, सिंगारसत, रतनावली, नेह मंजरी, रहच्य मंजरी, सुख मंजरी, रत मंजरी, वन विहार, रंग विहार, रस विहार, आनंद साविनोद, आनंद दसाविनोद, रंग विनोद, नत्य विलास, रंग हुलास, मान लीला मानलीला बहुत पूछी जाती है रहस लीला प्रेम लता प्रेमावली भजन कुंडलियां भजन नामावली मन श्रंगार भजन्सत प्रीज जोवनी रस मुक्तावली वामन प्रहत की वामन प्रहत-पुरान की भासा सभा मंदली, रसानंद लीला, सिध्धान्त विचार, रसहीरा वली, हित श्रंगार लीला, वरज लीला, आनंद लता, अनुराग लता, चीब दसा, वैध्य लीला, दान लीला, और व्याहलो, ठीक है, यहां ध्यान दीजेगा, जो इनके रचनाओं के बाद में सत आया है, यह और किसी उसमें आपको रचनाओं में नहीं मिलेगा, तो सत इनी से आप जोड सकते हैं, मंजरी तो आपको कई में मिल जाएगा, तो यह आपको याद रखना पड़ेगा, इसके बाद विनोत भी आपको कई में सत एकदम अलग सकते हैं, इस तरह से कुछ ना कुछ आपको ब नामा वली लिखिये, ठीके नाबाद आजी ने जो भाक्त माल लिखी, उसी क्यान कराण पर इनोंने भाक्त नामा वली लिखिये, जिसमें अपने समय तक के भाक्तों का भी उल्लेक इनोंने किया है, इनकी कई इस पुस्तकों में समवत दिये गए हैं, जैसे सभा मंडली 1681, ब्रंदावनसद 1686, रसमंजरी 1680, आता इनका रचना काल समवत 1660 से 1700 तक माना जा सकता है, इनकी रचना के कुछ नमूने नीचे दिये गए हैं, समवत रचना काल थोड़ा ध्यान रखियेगा, क्योंकि आजकल आयोगा आपका बहुत ग्याराई में जा रहा है, चले संगार संगार सत्सेन की जो नमूने हैं, वो देख लेते हैं, अभी तक ये ज़्यादा पूछे नहीं गया है, रूप जल उठत तरंग है कटाचन के अंग अंग भौरन की अति गहराई है, नैनन को प्रतिबिम्ब पर्यो है कपोलन में तेई भै मीन तहां ऐसी उर आई है, ठीक है अरुन कमल मुस्कान मनो फबी रही धिरकन बेसरी के मोती की सुहाई है, भैयो मुदित सक्खी लाल को मराल मन जीवन जुगल दुव एक ठाव पाई है शुंगार सत से था, से लिए नेह मंजरी से देख लेते हैं क्या लिखा है इनोंने प्रेम की बात कच कही नहीं जाई, उल्टी चाल तहां सब भाई प्रेम बात सुनी बौरो होई, तहां सयान रहे नहीं कोई तनमन प्रान तीहे तिन छिन हारे, भली बुरी कच हुए न बिचारे है न, ऐसा ही होता है न, किसी को अगर अनुभव हो तो बताईएगा ऐसो प्रेम उपजी बे, उपजी ये जमही हितद्रुवबात बनाई है तब ही ठीक है, चलिए बजन सत्थ से भी देख लेते हैं, बजन सत्थ के दारण देख लेते हैं ये बहुत ज्यादा लोगों से कहते सुना जाता है बहु बीती थोरी रही सोव बीती जाए हित द्रुवबेग बिचारी के बसी ब्रंदावन आए बसी ब्रंदावन आए त्याग जला जही अभिमाने प्रेम लीन हवेदीन आपको त्रन समझा नहीं सकल सार को सार भजन तु करी रसरीती रे मन सोच विचार रही थोरी बहु बीती प्रश्णो पासक भक्त कवियों की परंपरा अब यहीं समाप्त की जा रही है पर इसका अभिप्राय यह नहीं है कि जैसे भक्त कवी आगे और नहीं हो प्रश्णगर के नरेश महराज नागरिदाज जी अलबेली अली जी चाचाहित व्रंदावंदास जी भगवत रसिक आधी अनेक पहुचे हुए भक्त बराबर होते रहे जिनोंने बड़ी सुन्दर रचनाएं की पर पूर्वोक्त काल के भीतर ऐसे भक्त कवियों की जितनी प्रचुड़ता रही है उतनी आगे चलकर नहीं रही मतलब जितने ज्यादा कभी इस काल के भीतर पाएं उतने आगे नहीं रहे हैं वे कुछ अधिक अंतर दे कर हुए जैसे का काफी समय बीच जाने पर कोई एक रामपरा का समापन कहह रहे हैं यह कृश्ण वक्त कवी हमारे साहित्य में प्रेम माधूर्य की सुधास रोध बहा गये हैं वंके प्रभाव से हमारे काफे छेत्र में सरस्ता और प्रफलता बरापर बनी रहेगी बनी रही नहीं बनाई रहेगी दुखवात की छाया आक्ट आकर भी टिकने ना पाएगी इन भक्तों का हमारे साहित पर बड़ा भारी उपकार है। कुछ फुटकल रचनाएं भी देखे सुखलु जी ने दी हैं पूर्व मग्देकाल यानि भक्तिकाल प्रकराण छे में देख लेते हैं जितना हो जाता है उसमें कर लेते हैं जिन राजनीतिक और सामाजिक परिस्थितियों के बीच भक्तिकाल का प्रवा उम्रा उसका हो चूड़ मुग्णलों का सामराज यहां पर इस्थापित हो चूगा था ना बहुत हींता में जा रही थी वय प्रवार राजाओं या शासकों के प्रोत्षान आधी पर अभलम्बित मा था जन्ता की प्रवरत्य का प्रवाद्थ ता जिसका प्रवर्तकाल था हु na मतलब किसी राजा ने यहां पर प्रोत्साहन नहीं दिया था इन कभियों को वो जनता के जनता को उन्होंने खुद साहरा दिया था यह यह कहें कि जनता के लिए उन्होंने बहुत मनोबल प्रदान करने का काम किया था वो जनता के बीच में जनता के लिए ही खड़े हुए थे ना त रोक सकता था उस प्रवाहकाल के बीच अकबर जैसे योग्य और गुर्गराही सासक का भारत के अधिश्यर के रूप में प्रतिस्ठित होना एक आकस्मिक बात थी मतलब जहां पर इसके पूर्व के जो मुगल थे वो बहुत ज्यादा अत्याचारी थे महीं पर जैसे सुकल ज स्थाफ के कारणों में अकबर द्वारा संस्थापिन सांती सुख को गिनना भारी भूल है उस सांती सुख के परिणाम सरूप जो साहित उत्पन हुआ वे दूसरे ढंका था मतलब ठीक है यह सुकल जी कह रहे हैं कि अकबर जैसे गुण ग्राही लेखक का जो प्रतिस्ठा ह कोई वह आकस्मिक बाग थी लेकिन जो सूर और कभीर जैसे कभी शरुए वह अकबर द्वारा इस्थापित किसी सांती सुख या अकबर द्वारा जिस तरह से सांती भारत में की गई उसके परिणाम सरूप सूर और तुलसी जी का नहीं उत्भव हुआ था उसके परिणाम स रचना पद्धत्यों के पुनरत था जो पठानों के सासन काल्म की असांती और विपलव के बीच में तब गई थी और धीरे दीरे लुप्थ होने जा रही थी पठान सासक भारती संस्कृत के से अपने कट्टरपन के कारण दूर ही दूर रहए सभी जानते हैं अकबर की चाहें नीदी कोसलता कहिए चाहें उधारता कहिए उसने देश की परंपारागत शंस्कृति में पूरा योग दिया जिससे कला के छेत्र में फिर से उTसा का संच कारण चाहें जो भी हो लेकिन अकबर के आने से कहीं न कहीं भारत की संस्कृति में योग मिला जो भारतिये कलावन छोटे मोटे राजाओं के यहां किसी प्रकार से अपना निर्वा करते हुए संगीत को सहरा दिये हुए थे वैब साही दर्बार में पहुँचकर वाह वाह की धनियों के पीच अपना करतब दिखाने लगे जहां बचे हुए हिंदु राजाओं की सभाएं सभाओं में ही कविजन थोड़ा बहुत साहित या पुरिस्कृत किये जाते थे वहां बात्सा के दर्बार में भी उनका सम्मान होने लगा कवियों के सम्मान के साथ सथ कविता का सम्मान थी जहां तक बढ़ा कि अब्दुर्रहीम खान खाना जैसे उच्पदस्त सर्दार क्या बात्सा तक ब्रजभासा की ऐसी कवित कर रचनाएं करने रगे अब्दुर्रहीम खान खाना को तो आप लोग समझी रहोंगे न उच्पद पर थे वो उन्होंने भी प्रजभासा में इस तरह की रचना की है चलिए इनकी भी देख लेते हैं रहीम ताजी की भी जाको जस है जगत में जगत सराहे जाएं ताको जीवन सफल है कहत अकबर साही ये अब्दुर्रहीम खान खानाजी की पंक्तियां है साही अकबर एक समय चले कान विनोद विलोकन बालही आहट ते अबला ने रिख्यों चकी चोंकी चले करी आतुर चालही त्यों बली बेन सुधारी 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 भैच भी यो ललना अरुला लही चंपक चारु कमान चड़ावत काम जो हाथ लिए अही बाल लही नरहरी और गंग जैसे सुकवी और तान सेंज जैसे गायक अकबरी दरवार की सोभा बढ़ाते थे ये अनकूल परिस्तियां हिंदी कावे को अग्रसर करने में अबश्य शहायक हुई वीर, स्रंगार और नीदी की कवताओं के आविर भाव के लिए विस्ट्रित छेत्र फिर खुल गए जैसा कि आरम काल में दिखाया जा चुका है कि फुटकल कविताएं अधिकतर इनी विस्यों को लेकर छप्पय, कवेत, सवाईयों और दोहों में वुआ करती थी मुक्तक की रचनाओं के अत्रिक्त प्रबंद कावि की परंपरा ने भी जोर पकड़ा और अनेक अच्छे आख्यान कावि भी इस काल में लिखे गए खेद है कि नाटकों की रचना की ओर ध्यान नहीं दिया गया ठीक है भक्तिकाल तक नाटकों की रचना की ओर ध्यान नहीं दिया गया है हिर्दर आम ने भासा हनुमान नाटक को जो हिर्दर आम ने समय भासा हनुमान नाटक लिखा उसको नाटक नहीं कह सकते हैं इसी प्रकाश सुप्रसिद्ध क्रश्न भक्त का विव्याज जी जनका समय संबख 1620 के आसपास है के देव नामक नामक एक सिस्से का रचा नाटक, देव माया प्रपंच नाटक भी नाटक नहीं ग्यान बारता है, मतलब उसको नाटक की स्रेणी में नहीं राखा जा सकता है। इसमें संदेह नहीं है कि अकबर के राजत्वकाल में एक ओर तो साहित्ति की चली आती हुई परंपरा को प्रोंसाहन मिला। दूसरी ओर भक्त कवियों की दिव्यवाणी का स्रोथ उमरजा। इन दोनों की सम्मिलित विभूती से अकबर का राजत्वकाल जगमगा उठा औ भक्तिकाल को स्वर्ण यू कहा जाता है सभी जानते होंगे उसका कारण यहां बताया जा रहा है। जिस काल में सूर और तुलसी ऐसे भक्तों का अव्तार था तथा नरहरी गंग और रहीम जैसे निप और भावुक कभी दिखाई पड़े उसके साहित्तिक गौरों की ओर द अश्रे प्राप्त था और दोनों तरह के कभियों ने मिलके उस यूग को एकदम साहित्तिक गौरों प्रदान किया। चीहल ये राजपुत आने के ओर के थे समध 1575 में इन्होंने पंच सहली नाम की छोटी सी पुस्तक दोहों में राजस्थानी भासा में बनाई थी। जुक कभिता की द्रश्टी से अच्छी नहीं कही जा सकती जिसमें पांच सक्षियों की विरह वेदना का वर्णन है। दो है इस ठंकिये अब देखिए नाम है पंच सहेली ठीक है और क्या वरणन किया गया है पांच सहेलियों की विरह वेदना का वरणने ध्यान रख लिजेगा पूछा जा सकता है देख्या नगर सुहावना अधिक सुचंगा थान नाउचंदेरी परगटा जन सुरुलोक समान ठाही ठाही सरवर पेखी सुभर भरे निवान ठाही ठाही कुवा बाबरी सोई फटिक समान पंद्रा से पचहत तारे पूनिम फागुन मास ठीक पंच सहेली वर्ने कविच हीहल परगास इसकी लिखी एक बावनी भी है इनकी लिखी एक बावनी भी है जिसमें बावन दो हैं इसलिए उसका नाम बावनी है ठीक लालचदास ये राए बरेली के एक हलवाई थे भागवर्द दसम इसकंद भासा नाम की पुस्ता अवधिमिली भासा में बनाई अवधिमिली भासा में ये दोनों पुस्तके कावे की दर्ष्टी से सामाने स्रिनी की है और दोहे चौपाईयों में लिखी गई है दसम इसकंद भासा का उलेख हिंदुस्तानी के फार्सी विद्वान गर्षा दातासी ने लिखा किया है और लिखा है कि उनका अनुवाद फार्सी भासा में हुआ है भागवर भासा इस प्रकार की चौपाईयों में लिखी गए ये देख लीजे पंदरा सो सटासी जहिया समय बिलंबित बरनों तहिया मास असाड कता अनुसारी हरिबासर रजनी उजियारी सकल संत कह नामों माथा बली-बली जहें हो जावत नाथा राइ बरेली बरन अवासा लालच राम नाम है केया सा क्रपा राम जी को भी देख लेते हैं क्रपा राम जी इनका कुछ व्रत्तांत ग्यात नहीं है इन्होंने समद 1598 में रस रीती के पर हित तरंगडी नामक ग्रंथ दोहों में बनाया था रीती या लक्षण ग्रंथों में बहुत पुराना है कभी ने कहा है कि और कभी ने बड़े चंदों का विस्तार में स्रंगार रसका वर्णन किया है पर मैंने सुखरता के विचार से दोहों में वर्णन किया ठीक है इससे जान पड़ता है कि इनके पहले और लोगों ने भी र नहीं मिलते हैं। करफेराम का चांड नहींカ की दोह मिलतें हैं , फस्य का त्यूंथ चुपूंती हिसे सिद अगर यह उपर की लाइन आपको दे दी जाए और का जाए किस ग्रंत से लिया गया है तो हित्तरंगणी बता दी चेगा दो में से एक बात हो सकती है या तो बिहारी ने उन दोहों को जानबूच कर लिया अत्वा दोहे पीछे से मिल गया है मतलब या तो बिहारी ने इनके हित्तरंगणी के दोहे जानबूच के अपने उसमें सामिल कर लिया है या पीछे से इनको प्रच्छेपित कर दिया गया है ह तरंगणी के दो हैं बहुती सरस भापून और परमाचिर भासा के कुछ नमुने देखिए लोचन चपल कटाच्छ सर अनियारे विस्पूरी मनम्रग बेंधू मुनिन के जग जन सहत बिसूरी आज साबरे हो गई नंद लाल हित ताली कुमद कुमदनी के भटू निर्खे और हाली पति आयो परदेश ते रित बसंत को मानी जमकी जमकी निज महल में तहले करे सुरानी प्रीद में हैं कि अनियुद आज सरे तो हो किया कल के वीडियो में हमारा जो भक्तिकाल है वो पूरा हो जाएगा ठीक है फिर हम प्रस्थान करेंगे आज की वीडियो में इतना ही एक और वीडियो के साथ में हमारा भक्तिकाल पूरा हो जाएगा यह सारे वीडियो आपको मेरे टेलिग्राम ग्रूप भी मिल साथ देखने को म महां जोइन करके आप टेस्ट भी दे सकते हैं जिससे आपकी त्यारी और अच्छी हो जाएगी आप लोगों का साथ बनाय रखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजेगा प्लीज है ना जादा जादा शेयर करिए क् को देखने में इंट्रेस्ट नहीं होगा या जादा तर लोग नहीं देखेंगे तो मेरी मेहनत व्यारत जाती जादा जादा शेयर कीजी और कमेंट देना बिलकुल मत भूलिएगा ठीक है बहुत बहुत दन्यवाद नमस्कार